परदान मंतरी ने रेंदर मोदी ने रविवार को गोरफपूर से परदान मंतरी किसान सम्मान ने दी योजना की शुरुआत की इस मौके पर पीम मोदी ने एक करोड एक लाग लोगों के बैंग खाते में पहली किष्ट की दो-दो हजार रुपे ट्रांसफर किये इसके बाद एक विशाल जन सभा को सम्मोदित करते हुए पीम मोदी ने कहा कि आज एक एतिहास एक दिन है मुझे एक करोड एक लाग किसानों के बैंग खाते में पहली किष्ट करने का मौका मिला है ये योजना एक साथ चौधार राजियों में शुरू हुई है सभा को सम्मोदित करते हुए पीम मोदी ने कहा कि जिन किसानों को पहली किष्ट नहीं मिली है उनको आने वाले कुछ हफ़तों में पहली किष्ट की दो दो हजार रुपे मिल जाएंगे PM ने कहा कि राज सरकारों से इस योजना का लाव उठाने के लिए किसानों की लिष्ट केंदर सरकार को भेजने के लिए कहा गया है इस योजना के साथ राजनीती करने वाली राज सरकारों को चेतावनी देते हुए पीम ने कहा कि आप ऐसा करके असल में अपनी राजनीती खत्म कर रहे हैं पीम ने किसानों से अपील करते हुए कहा कि किसी के बहकावे में ना आएं पीम ने कहा कि ये स्कीम संसद में पेश की गई थी तब महा मिलावटी लोगों के मुह उत्रे हुए थे जनसवा को सम्वोधित करते वे प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने कहा आपक जशी एवर्ट कर ले अपर सखार करार है कुषी नवसकार जुषी इवर्ण कर सांध कलियांड बतरालें भरधान बतरी के सांथ समाने दियोशना के शुवार्ण के उप्लपोश्रे आयोजित इस कार्टरम में आप सबका स्वाधत, हमारे आज के आयोजित के उत्याति इमानिटी ये पढ़ाज मत्री, शुर्णतम पुल्दीशी हमारे बीच पढ़ाज चुके हैं, जोर का गाजियों के साथ उखा विलाति पूछेगा. साथ एक उत्रपदेश के माननियों के बंदी योगे आज के नाची. नाची जराए लगाज नाची उत्याणिर्मां के लिपली ये करेंके लमानियों के लिए आज करेंदी अरे, कि एमिचा भागाड़ मोरों का लिए पारे नाची कली शुकी हमारे बंदी हम acum नेगे ब़्ुपर च lleह मेंदी का थोमारे लिए बंदी उबतरगेश्य मालरी रुख्य मंध्री योगिया अधितनाज जी मालरी पधानमंध्री ची को शौल है को स्मृति जी स्वदू शंक मेट करते हुई जो अपने आप में शुप का सांखे देखे और आपको बताना चाहेंगे स्मृति जी स्वदू मालरी पधानमंध्री ची को उनका चित्र बेट किया जा रहा है जो की धान और दाल से बना है किसानों की अवर से मादरी पधार मत्वी जी का समान इस रूप में किसमत्वी जी पहेच कर लगी है। वह बहुत बहुत हनवार है। आग इतना से कैसी जरूब तो गलिए कर पाए। अब उतकों साहुकार के पाथ से महेंगे व्याजवाले रखन के पैसे तही लेने पड़े। इससे तक में सारे साथ लाग त्रोग किया शीधा किसानों के लाफ़े में जमा होगा। पुदहन मंत्री किसान समान में दी उन किसान परिवारों के लिए हैं। जिनकी जोद की भूमी दो हिट्सों तक है। और सिमान्त किसान परिवारों के खातों में भीजा जाएगा। लाभार्थी किसानों को हर चार महाँ पर मिलने वानी ये राशी। एक तरफ जहां फसल बोने के समय खेदी की जरूरतों को पूरा करने में मदब करेगी वही किसान समय पर इस सम्मान राशी का उप्योग कर खुद को महाजन के कर्ज से बचा पाएगा इन योग्य किसान परिवारों का चैर राज्य सरकार कर रही है और इस योजना का पूरा खर्च केंदर सरकार वहन कर रही है पी एंग किसान योजना के तहट दो हजार रुपए की पहले सम्मान राशी योग्य किसान परिवार के बैंक खाते में भेजी जा रही है सम्मान जिस पर हमेशा अन्य बाता का हग था अब वो उसे मुल भी रहा है प्रधान मंत्री किसान सम्मान में थी नए भारत में किसान की किसाने का नया अभिमान और अब वो शन जिसकी नाभारती जिसानों के भातों में पहली किसी की धन्राशी मान लिए बतान मंजी जी के अगर कम लोग वारा डिजिटली स्थानां चिन की जाएगी इसका सीधा वित्रण होगा और संख्य की दिश्टी से आप से साज़ा करें तो इसके अंदर कर एक गरोड एक लाग शे हजार आठसो असी लाबाणफी किसानों के घातों में ये राशी महुंचेगी और ये राशी है दो हजार 21 कवर रुपे की जो लगु एउम सिमान किसानों के खातों में प्रेशित दीचाएगी तो बहुत बहुत दिनेवाद माने की पथा दर जीजिए जाए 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 किसान जाए जवान जाए पुसान जाए जवान जाए पुसान उत्तर पुदूश के लोग पुरियम मुक्य मंतरी सुरिमान योगी आधित्यनाजी केंडियम मंतरी परिशक्त मेरे सहयोगी सिमान राजा मोर्सेजी सिमान शुपताप फुकलाजी उत्तर पुदूश सरकार्मे मंतरी सिस्वुरित पुदूशाईजी साउसब मेरे साथी और उत्तर पुदूश भार्ती जरुता पाटी के ज़्यक्ष्य सिमान मायन राजाप पांडे जी हम सबके बरिश्ट मेता बहुत छोटी आरुसे मुझे जिनका हमेशा मारबर से मुदा वैसे साउसब मेरे साथी हम सबके बरिश्ट मेता सिमान कलराज मिश्य जी उपस्तित मन पर सभी साउसद्गार मन पर उपस्तित अन्य सभी महालवाओ और यहाँ गोरफूर में बारी संख्या में पधारे हुए मेरे प्यारे किसान भाई और बहनों कखनी के माजियम से बेश फर से बिड़े किसान भाई और बहनों का मेरे बैसे फिर एक बार अभिवादन करता है आपको खुशी होगी आज गोरफूर की इस्थान के कारकम से गोरफूर की धर्थी से हिंदुस्तान के दो लाख गाऊं के कॉमन सर्विश सेंटर में सेक्रो किसान की कट्टे हुए है और इस आउसर के वेजी भागीदार बने है साथियों बादा गोरशनात की धर्टी पर आप सभी के बीच मुझे अनेक बार आने का सौभाग मिला है लेकिन आज का दिन देश के इतिहास में दर्ज होने जा रहा है आज का दिवस सामान ने दिवस नहीं है लाल बादो साथिय जी ने जय जवान जय किसान कहा था उसी मंत्र को आज इतने सावों के बाद किसान के खेटकर किसान के घर्टक किसान के जोटकर अगर उतार में का काम हो रहा है तो आज के परिट्र देश में हो रहा है आजाजी के बाद किसानों से जुड़ी ये सबसे बड़ी हो जना आज उतकर प्रदेश की पवित्र धर्टी से मेरे देश के करो योग करो योग किसान भाई यो भेडों के आज़ी बाद से हारंब हो रही है मैं गौरकपुर के लोगों को तो दोरी बढ़ाई देता हूँ क्योंकि वो पदान मंत्री किसान सम्मान निधी की शुरुआ के साथ्षा ज़बा बन रहे हैं बाई और भेडों आज ही गौरकपुर और पुर्वाइन चलके विकार से जुरी लगड़क दस हजार करों हुपिय की परियुद्रों का नुकारपर और सिलान नियाद भी किया गया है दस हजार करों रुपिया स्वास्थ सलक रेल रोजगार गैस जैसे छेत्रों से जुड़ी ये तमाम परियोजराएं इस छेत्र के जीवन को आसान दनाने वाली है इसके लिए गुवरत को सही पुरवान चलको मैं बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ बहुत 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 बढ़ाई देता हूँ इसके अलावा करोरों पशुपालों को दूप के व्यवसाय से जुड़े किसान परिवारों मज़िपालन मचली पालन और इसके व्यवसाय से जुड़े बहें भाईयों को भी किसान करिवार का दें सुवदा से जुनने के लिए बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ साथियों किसानों के लिए पहले की सरकारों ने बाते तो बहुत की कांगेज पे योजिनाय भी बनाई लेकिन उनकी मनसा किसान को ससक्त करने की नहीं बनकी किसान को छोटी छोटी चीज के लिए लगातार तर्षाने की थी उनमें किसान का भला करने की नियत नहीं थी इसलिए वो किसानों के लिए कभी भी सही मिलने नहीं ले सकते थे भाई और भाणों इसी सिती को बगनने के लिए आपने 2014 में भारतिय जंता पार्टी की अगवाई में एंविय के सरकार बनाने का आउसर दिया हमने किसान की छोटी छोटी दिक्कतों पर धान देने के साथे उनकी चुनोप्यों के संपूर और निवारर पर भी काम किया किसान पूरी तरह से ससक्त और सक्षम बने इस लक्ष के साथ हम निकले हैं हमारी सरकार बहुत इमांदारे से कोशिस कर रही है कि देश के किसानों को हर वो सादल सवचादल दे जाएं जिससे वो वर्ष दो हजार माईस तक अपनी आए दो गुरी कर सके हैं साथ्यों बीते सारे चार वर्षों के अपने प्रयासों को और मजबूती की इस कड़ी में किसानों को सिधी मदब देने के लिए पी-एम किसान सम्मान निधी आज उत्कर प्रयों की परित्य धाची से देश के करोनों किसानों के चरोनों में अर्पित करता हूँ अपसे कुछ मिनित पहले बेश के एक करोर एक लाग किसानों के खातों में इस योजना की पहले किस ट्रास्पर करने का सौभाज्य मुझे मिला जिसको आपने तालियों के गाजे बाजे के साथ उसका स्वाधत किया मुझे बताया गया है कि देश के 21 राज्यों केमरा सासित प्रदेशों के किसान इसमें सामिन है इन किसानों को दो हजार इकीस करों रुपिये अभी सीधे काज़ पर हो चुके हैं बाकी किसानों को भी इसी तरह पहली किस्त के दो हजार रुपिये अगले किछ हप्तों में भी मिल जाएंगे और दो हजार रुपिये किसानों के खाते में दो हजार रुपिये की पहली किस्त जमा होगी भाई और बहनों और मैं आपको बता दूँ ये तो अभी शुरुआत है इस लोगना के तहट हर वर्ष लगवाग 75,000 करोड रुपिये किसानों के खाते में सीधा पुछने वाले हैं बेश के वे बारा करोड छोटे किसान जिनके पास पाच एकर या उससे कम भी है ऐसे सभी किसानों को इस लोगना का सीधा लाग मिलेगा अब किसानों को बीज खरीदने के लिए खात खरीदने के लिए दवा खरीदने के लिए बिजली का दिल भरने के लिए खेती से जुड़ी ऐसी अनेज जर्रतों को लिए परिशान नहीं होना होगा के लिए सरकार हर सार जो छे हजार रुपिये सीधे आपके बेंग खाते में टास्पर करेगी उससे आप अपने जर्रतों के सारे काम कर सकते हैं इसी काम के लिए दो हजार रुपिये की पहली किस्थ आज अनेज किसानों के खाते में जमा की गई है इनमें से कोच किसानों को थोड़ी गर पहले सर्टिफिकेर भी दिये गई है मैं फिर कहूंगा जीन किसानों को आज पहली किस्थ नहीं मिनी है उन्हें आने वाले कुछी समय में कुछी हप्ते में पहली किस्थ की राशी उनके बेंग खाते में जमा हो जाएगी भाई और भाई और भाई पहलों प्रेम किसान सम्मा निदी के ताब जो पैसे किसानों को दिये जाएगे उसकी पाई पाई केमर में धटी हुई बोवी सरकार की तरफ से दी जाएगी राज सरकारा को कुछ नहीं करना है बस इमान दारी से अपने अपने राज के पिसानों की सही सुची बनाना है और वो लीष्ट तोरंध हमको पहुचाना है अगर जितनी जल्डी सुची आजाएगी और बहुते प्रेट सरकार का बिहार सरकार का गुज़ाद सरकार का महाराथ्ष्य सरकार का उत्राशन की सरकार का ऐसी कई सरकारों का रिजय से अभिनेंदन करता हूँ को नों ने इस काम को प्रफिक्ता दी लेकिन ऐसे भी कुछ राज सरकारे हैं जिनकी नींद भी खुली नहीं है उनको लगता है कि इस पर वो राजनी टिकरने जाएंगे मैं इन सरकारों को चेतांडी देता हूँ अगर आपने अपने राजी के किसानों के सुची समय पर नहीं पहुचाई अगर वो इन राप से बन्चीत रह गए तो इन किसानों का साफ इनकी बगत दुआएंगे आपकी राजनीती को पहस नहस कर देगी अगर दिलोजी दिल की सरकार हो सकती हो लेकिन महरवानी करके किसान तो हमाने देश का है उसके साथ राजनीती क्यों करते हो क्यों के साथ खिलवार करते हो भाई यो देनो मैं आप तो यह भी कहना चाहता हूँ किसी होज़ा को लेकर किसी के बहकावे में ना आए हमारे दिलोधियों में महामिलावटी लोगों ने यह गुणा का सुना तो आपने पार्लमेंट को देखावेगा चेहरा लटक गया था मरे पड़े थे मरे पड़े थे उपर लगणा का सारे किसान मोदी मोदी करने लग गए अर इसलिए अब क्या करें अब जूट बोलना अफ़ाएं ठेलाना यह तो मुझे लगता है शाइब उनका जन्मजात शभाव है जन्मजात शभाव इसलिए अने नही अफ़ा चालू की है उन्होंने अफ़ा ऐसी चालू की है और किसान इसको संजे उन्होंने ऐसी अफ़ा चालू की है कि मोधी ने अभी 2000 पर दिया है बाद मोधी 2000 देगा उसके बाद भी 2000 देगा लेकिन साल धर के बाद यह मोधी वापिस ले लेगा मेरे किसान भाई यह बहनो यह जो पैसा दिया जा रहा है यह आपके हक का है कोई इसको वापिस नहीं ने सकता है न मोधी वापिस ने सकता है न राजिकी कोई सरकार को वापिस ने सकती है और इसलिए ऐसी अप्ठा खालाने वारों को मुतोर जबाब दे मेरा भाई यह बहनो मेरे किसान भाई यह बहनो जब केंदर ने किसान का ही सोचने वाली किसान की चिंता करने वाली सरकार होती है तभी इस तरह की योद्राएं मुम्किन होती है जमीन पर करती है ना मुम्किन को भी मुम्किन करके दिखाते है अब पहले की सरकारों की अब यह जो ना समझने जोज़ा बीचे है बाईयो और आप कुण को बताएंगे जो बात मैं समझा लہओ को बताओगे हर किसान को बताओगे सच्चा ही उनको समझाओगे जूट फ़हलाने वालों को कराणा जबात दोगे पता जोगे मैं आपको समझाता हूँ ये कंगरेस वाले चिनाव के पहले ये सारे महान दिलावटी लोग ऐसे ही है कॉंग्रेस हो, सपा हो, बसपा हो, इनके सारे चेले चपाते हो वो क्या करते हैं, दज साल में एक बार, उनको किसान याद आता है दज साल में एक बार, और वे भी चुरो के पहने याद आता है और फिर कर्ज माफिका बुखार उनको चड़ने लग जाता है और कर्ज माफिका बुखार चड़ने लग जाता है और कर्ज माफिका बुखार चड़के, रिवड़ी बाट करके, किसान की आँख में धुल जॉप करके बोट में लिना यह चाना की वो सुप गए थे लेकिन उनको पता नहीं था अब उनको मोडी मिला है मंगा पर जाएगा उनके पोल खोल कर रख देगा उनके जूट के नकाप को खोल कर रख देगा और सच्ची किसान की सेवा क्या होती है यह मोडी करके जिठाएगा और इसलिए पार्लामें में देखाओगा उनके चेहरे लटके हुए थे और हमें सुप चुनावी बादा करने के लिए गोशना नहीं की हम पार्लामें के फोल पर बोले हैं और बजिट में पैसों का प्राजाल करके बोले हैं यह हमारी मांदारी है आप याद करिए साल दोजार आथ में 6 लाद करों रुपियों का कर्च किसानों पर था जड़ा मेरे साथ बोलिए मैं बताता हूँ दोजार आथ में सरकारी दफ्तर के हिसाब से बेंकों के दफ्तर के हिसाब से किसानों का पूरे डेश का कर्द था किसाने का माप होना चाहिए तक यह उना चाहिए था 2009 में चुना हुआ फिर से वो कर्षी पेच्छिप गए फिर रिमोट किंटर चाले हो गए या और क्या हुआ मालू मैं आपको क्या हुआ मालू मैं देश को किसी को मालू महीं है सब अंदेरे में और इनके चेले चपा के भी चुप छे लाद करोर का कर्थ था माप कितना किया से राप, से राप, से राप अंकरा याद रखिये छे लाद करोर के सामने मात रबावन हजार करोर रुप्या माप किया कितना माप किया कितना माप किया कितना करने की जरुट थी आप मेज़े बताईए ऐसा जूठी बाते करने वालों पर बेखकाप किसान दुरुसा करेगा क्या ऐसा जूठ करने वालों को सजा करेगा और ने करेगा और भाईयो बैनो ये बावन हजार करोग रुपिया दी गज़ सामने एक बार और वो भी चुनाओ के पहले बड़ी बड़ी बाते अब ये उन्होंने जो लिस्ट बनाई वो भी किसकी जो इनके सिपह सालार के उनकी सब किसानों की नहीं बारा तेरा करोग किसान उसमें से सिरफ दो या तीन करोग किसानों को ही सिरफ ये बावन हजार करोग क्या बाठ दिये गए उसमें भी 35 लाज तो ऐसे लिकले जिनका कोई किसानी से लेना दे रही नहीं था हार साल एक समय के लिए नहीं है हार साल साल में तीन बार और सरकारी खाजाने से हार बार 75 लाजार करोग रुपिया किसान के खाते में इधा परसाथ जाएगा भाई जबना इनकी योजना एक दस साल में एक आप बोट बतों नहीं कि किसान के आँके दूल जूंकने की जिए गएगा थी उसमें गाउं में अगर सौ किसान है तो कहीं पर 20 को लाग मिला किसी को 22 को मिला करे को 25 को मिला हमारी बेज़ना ऐसी है हलवर्ष मिलेगी बेस के भारा करोन किसानों करेगी और गाओ में अगर सो का हिसान लगाँ है तो सो में से 90 किसानों को मिलेगी भाई बडान रू नबे किसानों सुचिए किसानों को सीधे पैसा देकर बेस की गोड़ादि बारते में वेस्ता को कितना बड़ा मुदेश मोधी सरकार कर रही है इसका अपन्दाज लगा सकते है साथियों हमारे लिए यह भी बहुत आसान था कर्द मौफी का फैसला को नुश्किर काम नहीं था हम भी रवरी बार देते हम भी चुनाओं में अपना खेल खेल लेते है लेकिन मुदी ऐसा पाथ कभी करता नहीं है मुदी ऐसा पाथ के लिए कभी सूथता नहीं आप सोचिए हमारे सरकार प्रदाम बहुतरी कृसी सीचे लोगा पर ही करीब करीब एक लाख करों पर खर्च कर रही है इतनी बड़ी राथी हम लगा रहे हैं ताकि देश में जो सुचाई परियोगरा है तीस, तीस, चारीस, चारीस साल से अधिरी थी लटकी होई थी उन्हें प्रुआ किया जा सके हमने देश भर की निद्ना मवे ऐसी परियोगराई चुनी थी जिस मैंसे सक्कर से जादा अप्रुआ होने के स्थिति में आ चुकी है इन परियोगराई की बड़े से किसानों को लाकों है कर जमिन पर सुचाई के सुविदा मिल रही है और यह काम है जो किसानों की आने वाली कई पिडिया तक को लाब देने वाला है साथियों इन सिचाई परियोगराई को तेरा करने के लिए कहीं कोई प्रदर्शन नहीं हुआ था कोई दबाव नहीं था सिचाई परियोजणाओं को फुरा न करके कर्द माथी करना बहुत आसान रस्ता था लेकिन सच्चा ये है कि कर्द माथी से सिर्वां परिस्टर के कुछ किसानों का फाइदा होता कामरेस के चेले चपादों का लाब होता मेरे गडीब किसान का लाब नहीं होता वो भी ऐसे किसान जिनों किसे ने किसी बैंक से लोड लिया उनको लाब दिले लाब आखिर उन करोड़ किसान के बारे में कॉल चोपता जो बैंक के बिजाए किसी दूसरे से कर्ज लेते है और हमारे देश में इनकी संक्या लाखों में नहीं बलकि करोड़ों में है नेया किसान भाई और भैनों ये नया भारत है इसमें केमर सरकार जितना पैसा किसी गरीब के लिए किसी किसान के लिए बेती है वो फेरा पैसा सीधा उसके खाते में पहुचता है अब वो दिन चले गए जबके उन्हेरे सरकार से एक रुपिया निकलता था और सिर्फ पच्चासी पैसे मिलते थे बिच में कोई ठंजा पच्चासी पैसे मार लेता था और सिर्फ पंदरा पैसा पहुता था पंदरा पैसा प्येम किसान संवाल निजी को भी फॉल फुरुब बनाया गया है ताकि आप किसान भाईयों बैनों का अधिकार कोई छिल न सके इस यो दिना में किसी भी प्रकार के बिचोने के लिए कोई स्थान नहीं है अगर आपके पास आधार नमबर नहीं है तो आप आगे गन कर सकते हैं उसका प्येम्जी करन नमबर आपके लिए काफी होगा वैसे तो जंकन बैन खाते सभी के लिए ठीगे हैं लेकिन हम अगर अधीनी किसी का बैंक में खाता नहीं है तो इनको एंकाउंट खुरवाना होगा क्योंकि पैसे सीधे बैंक खाते नहीं जाएंगे मैं किसी बिचुली के हाथ में एक नया पैसा जाने नहीं देंगा साथों कमान लाबार्तियों के सुची ये भी ज़रा आप बलाबार गाओं को समझाना रहा ये इमान बारी का रास्ता यही है साथों कमान लाबार्तियों के सुची पहने ग्राम प्रजायत में प्रदेशित की जाएगी और फिर इसको ओन लाइन पी-एम किसान पॉर्जल पर अप्लोड किया जाएगा पूरी कांफरेंसी अगर आपको लगता है कि आप इस उग्रा के लाबार्ति है लेकि इस हुची में आपका नाम नहीं है तो अपने ब्लोग में या फिर जिया पुशासन से आप संपर्ग कर सकते हैं भाई रोग हमारी सरकार एक नई एप्रेश के साथ बीच से बाजार का खेच से कलहां तक नई ब्रोस्ताओं का निर्मार कर रही है जो बाते लोग पहले ना मिंकिन सबते थे उन्हें मिंकिन कर रही है पिछले सारे चार वर्षों में सरकार द्वारा दो चरोरों में सत्रा करोर से जाला सोयल हें कार दिये जा चुके हैं यूरिया की शक्त प्रतिशक्त नीम कोटिन का फ़स्टा लेकर हमने खात का गुरुप्यों खाती चोरी वोका है अच्छे 20 के लिए हमने रिसर्च को बढ़ा ला दिया है साथ योग खेटी पर होने वाला खर्च कम करने की कोशिस के साथ-साथ किसान को पैदावर के उचित किमत मिने इसके लिए भी अनेक प्रयास किये गए है यह हमारी सरकारी है जिसने MSP पर किसानों के बरसों पुरानी मान को भी प्रया किया है रदी और खरीब की 22 फसलों का समझ कर मुल्या लाज़त का दो दिना से भी अधिक कैद किया गया है और भाई यह दानों आज जो पिसान के नाम पे गड़ियाली आशू बहा रहे है 2007 से एक MSP की फाइल इनके पाथ पड़ी थी फाइल दबा करके बढ़ गए अगर 2007 में आपने मेरे कर लिया होता मेरा देश का किसान कभी करज़दार नहीं हुआ होता यह आपका पाथ है यह आपकी बेवानी है जिसने मेरे देश के किसान को तबाह किया है भाईयों भाईयों मौसम की मार से किसानों को बचाने के लिए प्रदान मंत्री फसल गुना यह जनादी बनाई गई भाईयों भाईयों किसानों को उपज़ का उच्चित मिलने मिले और उसकी रादत कन हो इसके लिए अनेक प्रयास किये जा रहे है इनाम प्लेफॉम से बेर फ़र की सेखने मंदियों को जोडने का काम चल रहा है इससे किसानों को सीजे बेर बर की किसी भी मंदि में और लाइन अपने उपड बेचने का दिकल्प में बेगा इससे कोई भी चौलिया कीमतों को प्रभावित नहीं कर पाएगा अगले एक दो वरसों में इस माज़्यम का बहुत अधिक विस्तार होने वाला है साथ हो किसान अपने आए दो दूली कर सके इसके लिए सरकार खेटी के पानम पर इक तोर करीकों के अलावा अन्य विकल्पों को भी बढ़ावा दे रही है जैसे मज़मक्खी पानम, और्गनिक फार्मिंग, रेसम का उपानम, सोलर फार्मिंग ऐसे अनेक नए ठेटरों में हम किसान को आगे ले जा रहे है इसके अलावा पशू पानम और मचली पानम के लिए तो हमारे प्रयास नूरं कर जारी है भाई और बैनों, खेती हो या दूसरे व्यावसाएं, इन सभी को विस्तार देने के लिए बैंकों से रर्की सुविदा को भी बहुत आसान बनाया गया है इसी का परणाब है, कि पिछले गार्ष, ग्यारा लाग करोब रुपे से अधिक काकर सुविदा किसानों को दिया दया साचे किसान भाई और बैनों को कर्ज मिलने में आसानी रहे इसके लिए हमें एक और बादा प्रका लिया है बहुत बादा प्रका लिया है पहले किसान क्रेडिट कार के माद्दम से शिरप एक लाग रुपे तक का रर बिना गैरंटी लिया जा सकता था अब इसकी समा इसकी सीमा बला भी गई है अब मेरे किसान भाई किसान क्रेडिट कार के जरिये शिरप एक लाग नहीं एक लाग साथ हजार रुपे तक का कार्च बिना गैरंटी ले पाएए आज से ही एक डिपार्टमेंट बनाने का भी अलान किया है आपको मालू होगा देश आजाद हुआ लेकिन आजी वास्यों के लिए अलग मंत्राले नहीं था यह अटल बिहारी बाजपाई उन्होंने आजी वास्यों के लिए अलग मंत्राले बनाया था देश आजाद होने के बाद नौर्सिस के विकास के लिए कोई मंत्राले नहीं था गेतल भी हरी बाज़पाई जी थे जिनोंने नौर्थिस्ट के विकास के लिए अलग मंत्रा लाई बनाया था और अब फिर एक बार भाज़पा की सरकार आई है कि देश में समुद्री तट पर नभी के तट पर हमारे जो माच्छी मार भाई बहन नहते हैं उनके विकास के लिए उनकी भाई के लिए माच्छी मार के एक खेत्र से जुड़े लोगों के लिए अलग मंत्रा लाई मराजे का हमने फैसला किया है ताकि उनके विकास पर विशिज ज्यान दिया जाए साथियो इसके साथ ही एक मिवस्ता ये भी की गई है कि अब प्राकृतिक आपदा से प्रभाव होने की स्थिति में किसानों को क्रिशी रूल में छिट की सिमा एक बर्ष से बढ़ा कर तिन से पाँच बर्ष तक कर दी गई है अब इसके कारान प्राकृतिक आपदा के बाद किसान को किसी से कर्जे के लिए जाना नहीं पड़ेगा उसको समय मिलेगा अगर किसान इस अवधी में समय पर अपने कर्ज के भुक्तान करते है तो उन्हें ये भी सुनिये अगर वो कर्ज में भुक्तान करते हैं तुन्हें द्याजदर में तीन प्रतिशक अतिरिक छुटका भी लाब मिलेगा भाई और भेनों गोरतपूर और पुर्वाइन चल के पशुपाल को दूद उत्पाजकों के लिए तो आज डबल खुशी का दिन है क्योंकि आज ही एक लाग लीटर प्रतिदिनिंग सम्ता वाली नई डेरी का लोकारपड किया गया है इससे लगवाग पचास हजार दूद उत्पाजक सीधे दूद उत्पाजक संग इससे सीधे लाबान मित होंगे और साथ में रोजगार के हजारों अवसर भी बनेंगे भाई और बेनों पशुपालकों के लिए एक और अच्छी खबर है साथ्यों हमारी सरकार ने पहली बार देशी गाएं और बैसों को बढ़ावा देने के लिए पिछले वर्ष राष्ट्रिये गोपल मिशन आरम किया था इस वर्ष इसको विस्तार देते हुए राष्ट्रिये काम देनु आयोग ये बनाने का फैसला लिया गया है ये आयोग पसुदन से जुड़े कानून है जो नीतिया है उनकी समिच्छा करेगा और दूद का अजिक उत्पादन कैसे हो इसके लिए उपाय सुझाएगा इस आयोग का एक अहमकारिया गौ माता के कल्यार बेजबर में बहुजुदा गोशा लाओ और गोशादरों पिंजरापोलों से जुड़ी जानकारी जुटा कर उनकी समस्याओं का समाधान करने का भी रहेगा साथियों इस प्रकार एक बड़ी योजना ये योजना भी मेरे किसान भाईयों बैनो देद पर के किसान भाईयों बैनो एक और योजना की मैं बात पताने जा रहा हूँ ये भी आपको कितना बड़ा काम करने वाली है इसका अंदाज लगाईए हमने एक नई योजना लाए हैं किसान उर्जा सुरक्षाईवा मुठ्ठान भ्याण और ये हमने इसी हफ़ने इसकी मंजूरी दे दी है इसके तहट किसानों को सत्रा लाग से अधिक सोलार पम सुरिय की गर्मी से चलने वाले पम की मदद मिलेगी जो उनको सिंचाईपे होने वाले बिज़ी का खर्चो डीजल का खर्चो इससे उनको मुक्ति मिल जाएगी इसके अलावा दस लाग सोलार पम्पों को बिजली ग्रिट से जोडने में किसानों की मदद की जाएगी जिसे वो सुंचाईतों मुक्त में करीब आएगे लेकिन सोलार से अगर जादा बिजली पैदा हुई जरूरत से जादा बिजली है तो ये बिजली भी सरकारों को बेच करके बिजली बेच करके भी कमाई करेगा मेरा किसान इसी प्रकार किसानों की बंजर जमिन पर पांसो किलो वोट से दो मेगा वोट तक के सोलार प्रांट लगाने की भी योजना है ये अन्न दाता को उर्जा दाता बनाने के हमारे व्यापक अभ्यान का हिस्सा है अब मेरा किसान अन्न दाता तो है अब वो देश का उर्जा दाता भी बनने वाला है साथ हमारे सरकार आदिवासी भाई बहरों की आई बनाने के लिए भी प्रतिबत है हमारे आदिवासी किसानों का रिभला हो वन्धर योजना के माध्यम से ये सुनिशित किया जा रहा है कि जंगल से जो उपज ली जाती है उसकी बहतर किमत किसानों को मिल पाए इसके लिए वन्धर केंदर बनाए जा रहे है वन उपज पर जो समर्थन मुल्य सरकार देती है उसमें बीते साड़े चार बर्स में तीन बार बरोत्री की गई है दिसंबर में ही तेज उपजों का समर्थन मुल्य बढ़ाया गया है इतना ही नहीं इस दवरान सरकार द्वारा MSP के दाहरे में आने वाली फसलों की संक्या में भी वृद्धी की गई है जा साड़े चार बर्स पहले जंगल से मिलने वाली दस उपजों पर MSP मिलता था अब वो संक्या बढ़ा कर आदिवासिक किसानों के लिए ये संक्या बढ़ा करके करीब करीब पचास कर दी गई है मेरे पहरे भाईयों बेनो सरकार ने कास करके जंगलों में रहने वाने लोगों के लिए मास से जुड़े कानून में भी बड़ा बड़लाव किया है अब आप अपने खेत में भी मास उगा सकते हैं और उसको बेज़ कर अपनी आई बना सकते हैं पहले ऐसा संबोव नहीं था क्योंकि बास को पेड़ की स्रेणी में रखा गया था फिर बास की खेती कर पाए इतना ही काम नहीं किया इसको व्यापक बाजार मिले इसके लिए भी काम किया जा रहा है साथियों खेती के साथ साथ गाव और किसान की हर आवशक्ताओं पर भी सरकार ध्यान दे रही है यहां गोरखपुर में खाथ कार खाने पर तेजी से काम चल रहा है यह कार खाना एक बार फिर इस शहर की पहचान बनने वाला है इससे किसानों को परियाप्र मात्रा में उरिया उप्लब्तत होगा ही किसानों की लागत भी कम होगी भाई और बेहनों पुरवाइंचल में जहां आज ये सबा हो रही है ये पूरा खेत्रा परिवर्तन के अबुत्पर्व दोर से गुजर रहा है उद्योग गंदे हो, कनेक्टिविटी हो या फिर स्वास्त सुविदाएं बदला अस्पस्त अनुबव हो रहा है स्वास्त के छेत्र में बहुत अधिक प्रगति होई है हाल में एक रिपोर्ट आई है जिसके मुतारिक एंसे फ्राइटिस के कारण इस बार पिछले साल की अपेशा अनेक बच्चों का जीमन बचाने में सफलता मिली है साथियों पुर्वांचल की स्वात्य सुविधाओं को और मजबुती देने के लिए आज अनेक प्रजेस का लोकारपर और सिलान्यास किया गया है बाबा रागवदास मेडिकल कॉलेज में दोसो बिस्तर वाले सुपर स्पेशालिटी एस्पताल का लोकारपर आज किया गया है गोरतपुर एम्स का ओपिडी भवन भी अब सेवा के लिए समर्पिद है आज से यहाँ मरीजों की जाज और इलाज सुरू हो जाएगा साथियोग पुर्वान चल, पुर्वी भारत में सुविदाओं, उद्यमाओं और रोजगार का एक बहुत बड़ा सेंटर बनता जा रहा है इसी को देखते हुए यहाँ की कनेक्टिविटी को और भी आज़ूनिक बनाया जा रहा है गोरगपूर कैंट, कप्तान गंज, वानमी की नगर सेक्शन का बिजली करन हो गया है इससे आप इस सेक्शन में बिजली से ट्रेन चल पाएगी जिससे समय की बच्चत भी होगी और प्रदूशन भी कम आएगी ऐसी स्थिति में जब भारत के रेन में अब पूरी तरह से बिजली करन के तरफ बढ़ रही है तब यहाँ जो इलेक्ट्रिक लोकोशेड है इससे बारारसी के साथ साथ यहाँ भी इलेक्ट्रिक एंजिन बनाए जा सकेंगे इस सेर से यहाँ सीधे रोजगार तो उप्लब्द होंगे ही आजपास अनेग प्रकार के सहायत उद्योब भी लगेंगे साथ यो हमारी सरकार का प्रयास गोरगपूर समेट पुरवान चल में स्वच्छ इंद्रन और गैस आधारित अर्थे बवस्ताव को भी विख्षित करने का है प्रदान मंत्री उर्जा गंगा योजना से पहले ही यहाँ के खातकार खानों और घणों में पाईप वाली गैस जैसी परियोजनाओं को लाब हो रहा है आज 9000 करोड रुपिय की एक और गैस परियोजना का सिरा न्यास किया गया है भाई और बहनों यह तमाम योजनाओं और परियोजनाओं सबका साथ सबका विकास इसका जीता जाता उदारन है बीते सारे चार वर्षों में केंदर सरकार ने इस मुल मंत्र पर चलते हुए बेश में जन कल्यान और विकास के एक नई धाना का प्रवाग किया है चाहे वो प्रढ़ान मंत्री आलास योजना हो उज्वला योजना हो सवभाग के योजना हो आयुश्मान योजना हो ऐसी तमाम योजनाओं के लाबार्तियों के चेहन बहुती वज्ञानिक तरीके से किये जा रहा है कोई किसी भी जाती का हो किसी भी वर्ग का हो किसी भी संप्रव्याय का हो उसको हमारी सरकार की योजनाओं से लाब मिलना तय है किसी के कहने पर नाम चढ़ाने या हटवाने के कारणाने अब बंद हो चुके हैं उपर से जंदरन, आधार और मोबाइल जैसी आधुनिक मिवस्ताओं से बिचोलियों और फर्जी वाड़ा करने वाले सिस्टिम से हटाए जा रहे हैं यही कारण है कि आज देश दुनिया के तमाम सर्वे बता रहे हैं कि भारत तेजी से दीशन गरीबी की स्थिती से बहार निकलता चला जा रहा है साथियों ये सब कुछ इसलिए हो पा रहा है ये सब कुछ इसलिए हो पा रहा है क्यों हो रहा है साब ये सब ये क्यों हो रहा है इतने सारे काम क्यों हो रहे है अभी क्या करन है क्या करन है क्या करन है क्या करन है अरे मोदी कारण नहीं है कारण तो मेरे आप भाई बहन है जिनोंने 2014 में आप मेरे देश बाची है आप मेरे उत्तरप्रदेश के भाई बहन है जिनोंने 2014 में एक मजबूत सरकार बनाने के लिए जनादेश दिया था इसके लिए सब हो सकता गरीब के हित में हमारी सरकार बड़े-बड़े लोगों से बड़े-बड़े बस्ताचारियों से इसलिए बिरपा रही है क्योंकि उसे आपने महमत दिया और ऐसे फैसले लेने की आपने मुझे ताकत दी है ये ताकत ऐसे ही बनी रहे आपका आशिरवाद ऐसे ही बना रहे इसी कामना के साथ मेरे देश के सभी किसान भाई और बैनों को आज के इस मार्ट को पूर निवर्जवा के लुकारपर के समाए सर्फ चुका करके नमन करता हूँ आपका अभिनदन करता हूँ और किसान सम्मान निवी का फाइदा सभी बारा करोर किसानों को जल्द से जल्द मिले हर वर्ष मिले इस कामरा के साथ मैं फिर एक बार आपको बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ मेरे साथ दोनों मुठ्थी बंद करके जोर से बोले भारात माता की भारात माता की भारात माता की बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद मानिय पुधान मैंट्री जी आपके आशीर वच्णों से यहाँ पस्तित सभी किसान भायों भयोंनों में सभी युवाओं में, सभी महिलाओं में, सभी ग्रामीन वासियों में नई उर्जा का संचार हुआ है आने वाले भरत की तस्वीर हम इस आवाज में महसूस कर सकते हैं और अब मान्री पधर मंतिजी को सियोल में अभी जो सम्मान मिला है उसके एवस में यहाँ पर सभी सांसत गण अपनी ओर से, उत्तरपदेश सरकार की ओर से, इस मंच पर शौल भेट कर रही है आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, मंच पर उपस्ते सभी मान्रे गणों का मारनिय पधान मंतिजी उत्तरपदेश राज्य के मारनिय मुखे मंतिजी, हमारे